loksabha चुनाव के नतीजों को आने में अब बस कुछ ही दिन हो रह गए हैं। देश भर में सात चरणों में चुनाव हो रहे हैं। ऐसे में अभी भी दो चरणों के चुनाव बाकी हैं, जहां मुख्यमंत्री Bhajanlal Sharma rajasthan के चुनाव खत्म होने के बाद दूसरे राज्यों में चुनावी प्रचार में मसरूफ हैं। तो अब इसी बीच मुख्यमंत्री की मुश्किलें बढ़ गई हैं। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं the Nagari media. दरअसल बीते दो दिनों से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर rajasthan के मुख्यमंत्री Bhajanlal Sharma के इस्तीफे की मांग वाला हैशटैग ट्रेंड में नजर आ रहा था। इसका कारण प्रदेश में हुई दो बड़ी घटना है, जिसको लेकर लोगों में खासी नाराजगी है और विपक्ष पार्टी के नेता भी इसे मुद्दा बनाकर सरकार को घेर रहे हैं। पहली घटना jhunjhunu की है, जहां एक दलित युवक को शराब माफिया ने पीट पीट कर मार डाला और फिर उसकी पिटाई वाला वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। जबकि दूसरी घटना karoli जिले की है, जहां एक 11 साल की छात्रा को पेट्रोल डालकर नामालूम बदमाशों ने जिंदा आग के हवाले कर दिया, जिसकी अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। इन दोनों की घटनाओं में अपराधियों को पकड़ने में देरी हुई, जिस पर लोगों का गुस्सा फूट गया और वो सरकार पर कार्रवाई करने का दबाव बनाते हुए अपनी आवाज बुलंद करने लगे और इस हैशटैग के ट्रेंड में आने का नतीजा भी जल्द ही सामने आ गया। आम जनता की आवाज सरकार तक पहुंच गई और jhunjhunu में दलित युवक के हाथ पैर बांधकर पीटने वाले सभी आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। rajasthan के ऊर्जा मंत्री हीरालाल नागर ने हत्या के आरोपियों का पुलिस द्वारा जुलूस निकाले जाने का एक वीडियो भी शेयर किया, जिसमें सभी आरोपी लंगड़ाकर चलते हुए नजर आ रहे हैं। इस वीडियो के कैप्शन में ऊर्जा मंत्री ने लिखा, rajasthan में अब नहीं गलेगी अपराधियों की दाल, प्रदेश में सरकार कर रही है पुख्ता इंतजाम। jhunjhunu में हुई हत्या के मामले में पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और मुख्य रोड पर उनकी परेड निकाली। वहीं karoli की घटना पर भी सीएम भजनलाल ने एक्शन लिया है। उन्होंने ट्वीट कर कर बताया है कि karoli के hindon सिटी में बेटी के साथ हुए घटनाक्रम से मन अत्यंत दुखी है। दुखी की इस घड़ी में मैं शोक संतप्त परिवार को आश्वस्त करना चाहता हूं कि हमारी सरकार उनके साथ खड़ी है। इस प्रकरण में निष्पक्ष जांच भी होगी और न्याय की भी सुनिश्चित किया जाएगा। प्रकरण की गंभीरता को देखते हुए एसआईटी गठित की गई है और इस मामले की त्वरित गति से जांच के आदेश दिए गए हैं। हालांकि 12 दिन बाद सीएम के एक्शन से लोग नाखुश हैं और उनकी पोस्ट पर कमेंट करते हुए नाराजगी जता रहे हैं। एक यूजर ने लिखा, बड़ी देर कर दी जनाब आते आते, आरोपी तो भाग गए, सबूत मिटा दिए, अब एसआईटी क्या करेगी, शर्म करो। अब इन दोनों ही हादसों पर प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने भजनलाल सरकार को जमकर घेरा है। jhunjhunu वाली घटना पर उन्होंने ट्वीट कर लिखा, jhunjhunu में शराब माफियाओं ने दलित युवक को इतनी बेरहमी से पीटा कि उसकी मृत्यु हो गई। भाजपा सरकार में दलित पर अत्याचार और जातिगत भेदभाव निरंतर बढ़ रहा है। भाजपा स्वभाव से ही दलित विरोधी है। अपराध की घटनाओं से पूरे प्रदेश में का यही हाल है। बदमाश बेखौफ और आमजन में भय व्याप्त है। 10 साल की बच्ची दरिंदगी के बाद बुरी तरह झुलसी हुई मिली, लेकिन भाजपा की असंवेदनशील सरकार सोती रही। शर्म की बात है कि प्राथमिक दर्ज होने के 10 दिन बाद भी पुलिस ने कोई बड़ी कार्रवाई नहीं की। क्या यही नारी सुरक्षा है? क्या ऐसे ही बेटियों को न्याय दिलाएगी भाजपा? ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari media.